दोस्तों, अगर आप गर्मियों में कुल्फी खाना पसंद करते हैं और अचानक से आपका कुल्फी खाने का मन कर जाता है तो अब आपको बाजार जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको सबसे आसान तरीके से घर पर ही कुल्फी बनाने का तरीका सिखाने वाले हैं। और दोस्तों, इस कुल्फी को तैयार करने के लिए आपको ज़्यादा पैसे भी खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हम इस कुल्फी को बनाने के लिए कोई भी महंगी चीज़ इस्तेमाल नहीं करेंगे, जैसे कि केसर, खोया या फिर पिस्ता, क्योंकि ये सभी चीज़ें बाज़ार में काफ़ी कॉस्टली हैं और हम आपको बहुत ही कम दामों में बहुत ही मज़ेदार कुल्फी बनाने का तरीका सिखाने वाले हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपके साथ कुछ टिप्स भी शेयर करेंगे और कुछ सीक्रेट भी शेयर करेंगे, तो आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक का जरूर देखें और इस मज़ेदार कुल्फी को बनाना सीखें। तो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कुल्फी को घर पर कैसे बनाया जाता है। दोस्तों, आइसक्रीम बनाने के लिए सबसे पहले हमने आधा लीटर दूध लिया है। दूध को हमें गर्म होने के लिए रख देना है। गैस की फ्लेम को हमें हाई कर देना है। दूध को हमें जब तक गर्म करना है जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए। इसके साथ ही हमें लेना होगा कस्टर्ड पाउडर। तो कस्टर्ड पाउडर हमने चार चम्मच लिया है, ये आपको बहुत ही सस्ता मिलता है। अब हमें करना क्या होगा, कस्टर्ड पाउडर को हमें दूध के साथ मिक्स करना होगा। तो हम दूध के साथ कस्टर्ड पाउडर को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और दोस्तों याद रखें, कस्टर्ड पाउडर को आपको चलाते रहना है, इसमें गुड़िया टाइप की नहीं पड़नी चाहिए, क्योंकि हम जो कुल्फ़ी तैयार करेंगे इसमें कस्टर्ड पाउडर का अहम रोल है, क्योंकि कस्टर्ड पाउडर से ही हम कुल्फ़ी में फ्लेवर देंगे। ये वनीला फ्लेवर है, आप किसी और फ्लेवर में भी कस्टर्ड पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे कि आप देख सकते हैं हमने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। इसके साथ ही हमारे दूध में भी उबाल आना शुरू हो चुका है। अब हमें करना क्या होगा, जो हमने कस्टर्ड पाउडर तैयार किया है, अब दोस्तों हमें दूध में कस्टर्ड पाउडर को डालना होगा। अगर आप एक साथ कस्टर्ड पाउडर को दूध में डाल देंगे तो इसमें गुड़िया टाइप की बन जाएंगी और फिर आपकी कुल्फ़ी नहीं बन पाएगी। आप इसको आराम आराम से डालते रहिए और दूध को हल्के हल्के मिक्स करते रहिए। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पर हम कस्टर्ड पाउडर इसमें डालेंगे और आराम आराम से मिक्स करते रहेंगे। दूध को हमें जब तक चलाना है जब तक कि गाढ़ा ना हो जाए। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं हमने सभी कस्टर्ड पाउडर को मिला दिया है दूध में और ये थोड़ी सी देर में ही गर्म हो जाता है। और जैसे कि आप देख सकते हैं ये अच्छी तरीके से गाढ़ा हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें हम डालेंगे चीनी। और जैसे कि हमने यहाँ पर इसमें एक कटोरा चीनी डाला है, लगभग चार चम्मच आप मान सकते हैं। तो आप चीनी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। अगर आप ज़्यादा चीनी डालना चाहते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। इसके बाद हम चीनी को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ठंडा होने के लिए हम क्या करेंगे, इसे हम फ्रीज में थोड़ी देर के लिए रख देंगे, लगभग एक घंटे के लिए, जब तक कि ये सेट ना हो जाए। तो हमने इसे एक डोंगे में रख दिया है। थोड़ी देर हम इसको बाहर ऐसे ही ठंडा करेंगे, इसके बाद हम इसको फ्रीज में रख देंगे। अब जैसे कि दोस्तों हम इसको ढक के फ्रीज में रखेंगे, याद रखें इसको ज़्यादा समय तक हमें नहीं रखना है, क्योंकि इसका अभी हमारा काम ख़त्म नहीं हुआ है। अभी कुल्फ़ी बनाने का और भी बहुत सारा काम बाकी है। इसी के साथ दोस्तों हमने ली है मलाई। तो अब हमें करना क्या होगा, हमने एक कटोरा मलाई ली है। मलाई को हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है। तो यहाँ पर हम मिक्सी के जार में मलाई को डालेंगे। और जैसे कि अगर आपके पास मलाई नहीं है तो आप क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों हम बहुत ही कम दामों में कुल्फ़ी बनाना आपको सिखा रहे हैं, तो हम मलाई का इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि मलाई आप सभी के घर में आसानी से मिल जाती है। तो चलिए हम मलाई को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं।
तो जैसे कि आप देख सकते हैं, हमने मलाई को अच्छी तरीके से मिक्सी के जार में मिक्स कर लिया है और यहाँ पर ये बिल्कुल क्रीम की तरह ही लग रही है। आप क्रीम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी मलाई मिक्स हो चुकी है और हमारा जो ये कस्टर्ड पाउडर है ये भी ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे कस्टर्ड पाउडर और इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरीके से दोबारा से मिक्स करेंगे। हम मिक्सी के जार में इसको चलाकर अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब ये अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। इसी के साथ हम दोबारा से इसमें कस्टर्ड पाउडर को डाल के मिक्स करेंगे। इसी तरीके से आपको सभी कस्टर्ड पाउडर को इसमें डालकर मिक्स कर लेना है। अब दोस्तों हमारे पास जितना भी कस्टर्ड पाउडर है उस सभी को हमें इसी तरीके से मिक्स कर लेना है। इसके बाद हमें करना क्या होगा, हमें एक खाली कंटेनर लेना है। याद रखें दोस्तों ये एयर प्रूफ होना चाहिए, इसमें बिल्कुल भी एयर ना जाए, आपको ऐसा कंटेनर लेना है। इसके बाद हम कुल्फ़ी का सभी जो हमने मिश्रण तैयार किया है इसको हम कंटेनर में अच्छी तरीके से लोड देंगे। तो यहाँ पर ये जो हमने मिश्रण तैयार किया है ये हमारे एक ही कंटेनर में आ जाएगा। तो यहाँ पर हमने सभी कस्टर्ड पाउडर जो हमने तैयार किया है उसको कंटेनर में लोड दिया है। इसके बाद हम इसमें एल्युमिनियम फॉइल को लगा रहे हैं ताकि इसमें एयर ना जाए, क्योंकि दोस्तों जब हम इसको जमने के लिए रखेंगे फ्रिज में तो इसमें अगर एयर चली जाएगी तो इसमें बर्फ़ जम जाएगा, इसलिए हम इसको एयर प्रूफ बना रहे हैं। इसके साथ ही हम ढक्कन को अच्छी तरीके से बंद कर देंगे और इसके बाद हम इसे जमने के लिए एक दिन के लिए छोड़ देंगे। तो जैसे कि दोस्तों एक दिन का समय हो चुका है, अब हम इसको खोल कर देखते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये अच्छी तरीके से जम चुका है, लेकिन दोस्तों इसमें बर्फ़ नहीं जमी है, सिर्फ ये सेट हुआ है। तो यहाँ पर हमने इसको एक दिन के लिए रख दिया था फ्रिज में। और अब हमें करना क्या होगा, हमें इसको अच्छी तरीके से मिक्सी के जार में मिक्स करना होगा। तो हम मिक्सी के जार में इसको अच्छी तरीके से लोड देंगे सभी को और इसके बाद हम दोबारा से इसको मिक्सी के जार में मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर हम मिक्सी के ढक्कन को बंद करेंगे और फिर हम इसे दोबारा से मिक्स करेंगे। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने मिक्सी के जार में इसको मिक्स कर दिया है। अब यहाँ पर ये कुल्फ़ी का जो हमारा पेस्ट है बनकर तैयार है। अब दोस्तों हमारा सब काम हो चुका है। अब हमें कुछ ऐसे टिप्स मैं आपको दूंगा जिससे कि आपकी कुल्फ़ी और ज़्यादा टेस्टी बने। तो इसमें हम टूटी फ्रूटी जो आपको मिलती है बाज़ार में आसानी से मिल जाती है, बहुत ही सस्ती, वो आपको इसमें डाल देनी है। आप चाहें तो इसमें पेठा या फिर अगर आप कोई मेवा इस्तेमाल करना चाहते हैं, मावा या फिर कुछ भी, तो आप डाल सकते हैं। वैसे मैंने आपको डालने के लिए मना किया है। अब इसके साथ ही हमने डिस्पोज़ल लिया है। अब हम क्या करेंगे, डिस्पोज़ल में इस सभी पेस्ट को हम इसमें भर देंगे। तो यहाँ पर हम डिस्पोज़ल में इस पेस्ट को भर देंगे। तो दोस्तों आपको इसमें मावा मिलाने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसमें आप अगर चाहें तो कुछ मेवा के टुकड़े जैसे कि ड्राई फ्रूट, बादाम, काजू अगर मिलाना चाहते हैं मिला सकते हैं, वरना आप ना भी मिलाएं तो भी ये टेस्टी बनेगी। अब हम सभी डिस्पोज़ल में इस तरीके से इसको भर देंगे और इसको एयर प्रूफ बनाने के लिए एयर प्रूफ बनाने के लिए हमने इसके ऊपर एल्युमिनियम फॉइल लगा दिया है। अच्छी तरीके से एल, एल्युमिनियम फॉइल को लगाइए और इसके बाद इसको आप रबड़ बैंड से अच्छी तरीके से बंद कर दीजिए ताकि इसमें एयर ना जा पाए। तो यहाँ पर हमने सभी डिस्पोजल को अच्छी तरीके से तैयार कर लिया है। अब हम इसे फ्रीजर में एक दिन के लिए जमने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पर सिर्फ ये सेट होना चाहिए, इसमें बर्फ़ ना जमे, इसी के लिए हमने इसके ऊपर एल्युमिनियम फॉइल लगाया है। तो चलिए अब हम इसे एक दिन के लिए रख देते हैं। एक दिन का समय हो चुका है। अब हमारे जो यहाँ पर कुल्फ़ी है वो बनकर तैयार है। और मैं आपको दिखा देना चाहूँगा दोस्तों, ये बाज़ार में बिकने वाली कुल्फ़ी से भी ज़्यादा टेस्टी है और बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर ये सेट भी हो चुकी है। अब हम इसमें आइसक्रीम वाला चम्मच जो हमारे पास आइसक्रीम वाली डंडी होती है वो हमने लगा दी है। अब हम इसको फाड़ कर डिस्पोजल से बाहर इसको निकाल सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी जो ये कुल्फ़ी है बनकर तैयार है। ये बाज़ार में बिकने वाली कुल्फ़ी से भी ज़्यादा टेस्टी आपको लगेगी। आप इसको एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें। और दोस्तों अगर आपके घर पर कोई मेहमान आने वाला है तो आप इसको पहले से ही तैयार करके रख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इसमें एक दिन का समय तो आपका लगने ही वाला है। तो इस तरीके से दोस्तों आप घर पर ही कुल्फ़ी का आनंद ले सकते हैं। तो ये रेसिपी मैंने आपके साथ इसीलिए शेयर करी क्योंकि दोस्तों आप बाज़ार में कुल्फ़ी के दाम बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, तो आप घर पर बनाकर ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि दोस्तों घर की बनाई हुई चीज़ हमेशा अच्छी होती है। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें ताकि वो भी कुल्फ़ी बनाने की ये रेसिपी सीख जाएं। तो दोस्तों हमने आपको बिल्कुल नए तरीके से कुल्फ़ी बनाने की ये रेसिपी सिखाई है, तो गर्मी में आप इसको ज़रूर ट्राई करें। और आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको किसी नए टॉपिक पर कुछ भी जानना हो तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। और आप हमारे Facebook Page को भी लाइक करें जिस पर हम ज़्यादा से ज़्यादा शेयर वीडियो करते हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगली नई रेसिपी वीडियो में।